गोरकपूर न्यूज के सर्प्रायो जख है मठकू मंगलम टावर बोलगर गोरकपूर एडीजी जोन अकिल कुमार ने जनप्रत महराज गंज में हो रहे गोरकपूर न्यूज से बात करते हुए एससपी दिनेज कुमार पी ने कहा शादी समारों में कोवीड प्रोटोकॉल के तहत 50 लोग ही होंगे शामिल नियमो का उलंगन करने वालों पर होगी कड़ी कारिवाई जनप्रत में हो रही विटामिन सी की गोलियों की काला बाजारी पसिटी मजिस्ट्रेट ने कहा की काला बाजारी करने वाले दुकानदारों के खिलाफ ड्रग इंस्पेक्टर को दिया गया है जाज का आदेश ओवर रेटिंग की सिकायत मिलने पर की जाएगी कड़ी कारवाही जनप्रत में 56 के इंडरों पर प्रति दिन 8000 नागरीकों का किया जा रहा है कोवीर जास यमो डॉक्टर सुधाकर पांडे नी दी जानकारी जिलादीकारी की अध्यक्स्ता में संपन्ध हुई नीजी कोवीर अस्पताल से जुड़े हुए डॉक्टरों एवं अस्पताल संचालकों की बैठा कोवीर संक्रमण की बचाव, उपचार और प्रबंधन पर हुई चर्चा दिया अवश्चक दिसानिर देश तत्यों को छुपा कर पंचाय चुनाव में अपनी पत्नी का चुनाव प्रचार करना उपनिरक्षक बिहारी सिंग्यादों को पड़ा महंगा एससपी ने किया निलम बित वीडियो कॉन्फरिंसिंग के माध्यम से अपर मुख्य सचीव ने कोरोना संक्रमट की रोक थाम के संबंध में स्वास्ति भाग के संबंधित अधिकारियों के साथ की समीक्षा कहा आईसोलेट मरीजों के स्वास्त के साथ वेक्सिनेशन पर दिया जाए जोड पुर्वत्तर रेलवे कोवीड-19 पर नियंतरंड के लिए स्टेशन परिसर में बिना मास्क लगाया आने वालों पर 500 रुपे का कटे का चालान सीप्यारों ने कहा टिकट जाज के लिए लगाया गया है कांटेक्लेस मसीन आरपीएफ की महिला सब इंस्पेक्टर ने दिया मानवता का परिचे रेलवे स्टेशन परिसर में महिला का कराया प्रशो पीडित महिला ने दिया आश्वासन कहा अपनी बच्ची को पढ़ा लिखा कर बनाऊंगी आप जैसा गोरकपूर में सोमवार को मिले 792 नए कुरुना संक्रमित मरीज एक की हुई मौज जिले में कुरुना संक्रमित मरीजों की संक्या हुई 29,572 अब तक 387 कुरुना संक्रमित मरीज गवा चुके हैं अपनी जान 6,270 हो गए एक्टिव मरीज सियम्मो डॉक्टर सुधा का पा ने कहा कोरुना गाइडलाइन के अनुसार शादी का कार दिखा कर सकेंगे कारेक्रम होम आइसोलेशन के संक्रमित परीजों के लिए सियम्मो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने दी जानकारी कहा रेगुलर आक्सिजन लेवल का कराते रहें जाज घर के अन्य सदस्यों से रहे दूर किसी भी तरह की समस्या होने पर ले चिकिस्तकी सला रेलवे प्रशासन और राजे सरकार के सहीयोग से बाहर से आने वाले यात्रियों का स्टेशन परीसर में किया जा रहा है कोवीड का जाज नाइट कर्फियों को देखते हुए रेलवे ने राज परिवहन निगम को इस्टेशन पैसर में दिया अस्थान सी प्यारों ने दी जानकारी जिला अस्पताल सहित 146 केंडरों पर 45 साल से उपर की नागरी का किया गया वैक्सिनेशन स्यमों ने नागरीकों से की अपील कहा मास्क लगाकर ही निकले घर से बाहर सोसल डिस्टेंसिंग का करे पालन और कुरोना संक्रमट पर प्रभावी लगाम लगाने के लिए शासन के निर्देश पर लगाये गया नाइट कर्फियों सोमवार को भी रहा जारी बेरिकेटिंग कर पुलिस करा रही है नाइट कर्फियों का पालन